उडिसा सरकार ने अगले चार दिनों में राज्च में चक्रवात को देखते हुए हाई अलर्ड जारी किया है उदर मौसम विभात का कहना है कि चक्रवात की इस पष्ट तस्वीरी अभी सामने नहीं आई है हाला कि 5 मई तक सिस्टम डीब डिप्रेसन बन सकता है और 6 मई को तूफान आने की संभावना भी जता ही है इसके साथ ही श्री लंका ने इस तूफान का नाम आसानी रखा है इसका अर्थ है प्रकोप इसका हसर पश्चिम बंगाल, सिक्किम, असम, मेघाले, नागालेंड, मिजोरं, जारखंड, उत्तरपूर्व के राजियों में तेखने को मिल सकता है बीते कुछ सालों में उडिसा कुछ चक्रवात का काफी जादा सामना करना पढ़ रहा है वीरो रोपोर्ट, IPN